तो आज हम बनाने वाले हैं इवनिंग स्नैक्स के लिए कुछ और इवनिंग में बहुत क्रेविंग्स होती है कुछ ना कुछ खाने की तो इसलिए मैंने ये डिस्ट लेकर आई हूँ तो पहले हमने लिया था टू फिफ्टी ग्राम ऑफ चिकिन जिसका हमने अच्छे से वाश अभिविया तक और भीविम् में तेम वाच जूम साल्ट दालना एन एक पैन में तेम भी और मुल्व स्पूम और मिवार्टेलं मिक्स करें लाउन देख के ये साल्ट आपके तेस्ट कम सब्सका हम दाला धुम ये ऑसके बार को डालाी नलिगिया एक बार इसे जरू ट्राइ करना और मुझे कॉमें बताना यह कैसे बना है और इसके बाद इसे इसे कोक किया और इसमें हमने वन तेबल स्कून ऑफ काली मीडी का पाउडर डाला एंगें मिक्स किया जाइज आप प्लीज लाइक स्प्सक्राइब शेयर एंड कमेंट करना मत भूलना ओके तो यह कुक होने के बाद कुछ ऐसा होगा तो इसका हम वापस मिक्स करेंगे और इसके ऊपर हम लेड लगा देगे और इसे फाइप मिनिट के लिए रखेगे और फाइप मिनिट के बाद इसे निकालने के बाद कुछ इस तरीके से होगा तो इसे हम अच्छा से मिक्स करेंगे देन आपने वेजिटेबल्स चॉप करने हैं तो यह लिए मैंने कैप्सिकम अनियंज गार्लिक लेसन जो बोलना चाहते होगा और ग्रीन गालिक थोड़ा देगा तो मिक्स बुट्क करेंगे यह लिए ओप जेघ्वा जेबल्स चे तक दीमिक्स मुट्स कोंने के बाद की में मग्इसप्र रंज करते हैं यह यह जो कहां दिने क् लिए आफ दौह दल देगं मैं द्लैट करने के बाद कं मुझे आफ वाइट ब्रेड शिंक आप मुझे वा बहुत हली होता है तो ही आम दे ब्रेड लिया है इसके बाद हम ब्रेड पर सॉस लगाएगे मैंने आप कीज़ा सॉस यूज करा है आप कोई भी सॉस यूज कर सकते हो किसान का या जो आपके पैस सॉस अविलेबल है घर में वह आप यूज कर सकते हो इसको अच्छे से स्प्र फिर उसके बाद जो हमने हमारा बैटर बनाया था उसके उपर लगाएगे और इसके बाद हम इस पर चीज डालेगे है यहां हमेने स्लाइस चीज यूज करा है आप चाहे तो क्यूब वाला चीज होता है वह भी ला सकते हैं और इसको ग्रेट करकर डाल सकते हो अगर आपके पास चीज नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हो तो यहां मैंने ओवन में इससे डाला है अगर आपको ओवन में नहीं करना है तो आप इससे कोई तवे या पैंट पर भी कर सकते हो इसको हम टू मिनिट के लिए ओवन में र को रहा है जो बलना है आपको बन चुका है और अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगिए तो इसको जरूर ट्राय करना और लाइक शेयर सब्स्ट्राइब करना मत बुलना अला पिर